नमस्कार दोस्तों, SAN KITCHEN में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ पनीर टिक्का। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है, इसे सभी लोग पसंद भी करते हैं। पनीर टिक्की बनाने में बहुत ही आसान है और ये सिंपल तरीका से तुरंत ही बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए पनीर टिक्की बनाना शुरू करते हैं। पनीर टिक्की बनाने के लिए मैं यहाँ पे पनीर को ले ली हूँ। ऐसे मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में काट ली हूँ। अब मैं इसमें लाल मिर्च को डाल देती हूँ, थोड़ा सा हल्दी हल्दी पाउडर को डाल देती हूँ, गरम मसाला को मैं डाल देती हूँ। इसमें स्वाद अनुसार नमक को डाल के इसे अच्छे से मैं मिला लेती हूँ, ताकि हमारा पनीर में जो है नमक और मसाला एब्जॉर्ब कर ले। पनीर के चाहे तो आप अपना घर पर बना सकते हैं या आप बाज़ार से उपलब्ध भी करा सकते हैं। मैं यहाँ से बाज़ार से पनीर को मंगाई हूँ। अब मैं इसमें दो चम्मच बेसन को डाल देती हूँ और दो चम्मच मैं चावल का आटा डाल देती हूँ। इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर, लाल मिर्च, इसमें गरम मसाला और थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट मैं डाल देती हूँ। इसमें मैं थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक को डाल देती हूँ। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल इसे मिक्स कर लेती हूँ। मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल रही हूँ ताकि हमारा बेसन जो है, बेसन में ज़्यादा पानी नहीं पड़े। मैं इसे अपना ज़रूरत के हिसाब से पानी को डाल दी हूँ। ऐसे मैं मिक्स कर लेती हूँ। हमारा बेसन तैयार है। मैं कढ़ाई में तेल को गर्म कर लेती हूँ। इसमें मैं पनीर को डाल देती हूँ। ऐसे मैं तेल में डाल के इसे मैं फ्राई कर लेती हूँ। धीरे धीरे एक एक पनीर करके मैं डाल देती हूँ। हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। मैं गैस को लो फ्लेम पर इसे अच्छे से मैं तल लेती हूँ। अब मैं इसे पलटा लेती हूँ। एक तरफ हमारा पनीर अच्छे से पक गया है। अब मैं दूसरी तरफ पनीर को पलटा लेती हूँ। मैं पनीर को लो फ्लेम पर पका लेती हूँ। मैं हाई फ्लेम पर नहीं पकाऊंगी क्योंकि पनीर हमारा अच्छे से पकेगा नहीं। अब हमारा पनीर बनकर तैयार है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ।
मैं सारे पनीर को अच्छे से निकाल लेती हूँ। दूसरी बार मैं पनीर को इसी तरह बेसन में लपेट के ऐसे मैं छान लेती हूँ। हमारी इस रेसिपी को देखकर आप अपने घरों में ज़रूर ट्राई करके देखें, आपको बेहद पसंद आएगी। एक तरफ हमारा पनीर अच्छे से पक गया है, मैं दूसरी तरफ पनीर को पलटा लेती हूँ। आप देख सकते हैं कि हमारा पनीर पककर तैयार हो गया है और ये देखने में कितना अच्छा लग रहा है और खाने में उतना ही क्रिस्पी और क्रंची है। अब मैं दूसरे पनीर को निकाल लेती हूँ। हमारा पनीर टिक्की बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कि हमारा पनीर टिक्की कितना क्रिस्पी और क्रंची बनकर तैयार है। आप इसे खाइए और एंजॉय कीजिए। हमारी ये रेसिपी आप सभी को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आपका कमेंट पढ़ना मुझे बहुत ही अच्छी लगती है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।